हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 8 की worksheet No 26, जो कि 25 october 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है Mathematics. और आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे वो है some special Types of Parallelogram. तो पिछली वर्कशीट में हमने ये समझा था कि पैरेललोग्राम एक ऐसी स्ट्रक्चर होती है, जैसे कि ये एग्जाम्पल हम ले सकते हैं या एक ऐसा एग्जाम्पल ले सकते हैं जिसमें जो आस आमने सामने की जो साइड्स होती हैं, ठीक है, ऑपोजिट साइड्स होती हैं, वो इक्वल होती हैं एंड पैरेलल भी होती हैं। जैसे ये साइड इसके इक्वल एंड पैरेलल है, ठीक है, और इस वाले फर्स्ट वाली पिक्चर में ये साइड इसके इक्वल एंड पैरेलल है और ये वाली साइड इसके इक्वल एंड पैरेलल है। तो ये हो गए पैरेललोग्राम। अब पैरेललोग्राम के कुछ और भी टाइप्स होती हैं, जैसे कि रोम्बस। रोम्बस क्या होता है कि एक हमने बनाया स्क्वायर और इस स्क्वायर को हमने यहाँ से और यहाँ से थोड़ा सा दबा दिया तो कुछ ऐसी स्ट्रक्चर बन जाती है, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे रोम्बस। और रोम्बस में ये वाली साइड इसके इक्वल है, ये वाली साइड इसके इक्वल है एंड ये साइड इसके पैरेलल है और ये साइड इसके पैरेलल है, इक्वल भी है पैरेलल भी है, इसका मतलब रोम्बस भी एक पैरेललोग्राम होता है, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्या है, और रोम्बस में देखो एक स्पेशल ये होता है कि जो इनके डायगोनल्स होते हैं वो एक दूसरे को बिल्कुल मिड पे कट करते हैं, ठीक है। और ये जो डायगोनल्स हैं वो एक दूसरे को परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करते हैं, यानी यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं और ये जो डायगोनल्स हैं ये एक दूसरे को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं सेकंड जो कि है रेक्टेंगल। रेक्टेंगल हम सबको पता है ऐसी एक स्ट्रक्चर होती है, ये वाली साइड इसके इक्वल है एंड पैरेलल है, ये वाली साइड इसके इक्वल एंड पैरेलल है और इसके फोर एंगल्स हैं और फोर एंगल्स 90 डिग्री के हैं, यानी सारे एंगल्स 90 डिग्री के हैं। अगर इसके हम डायगोनल्स बनाएं तो दोनों डायगोनल इक्वल होते हैं और एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, यानी ये वाला और ये वाला और ये वाला और ये वाला, इन चारों की लेंथ इक्वल होगी, ठीक है। अब हम देखते हैं एक स्क्वायर, और हाँ रेक्टेंगल भी एक पैरेललोग्राम होता है। अब बात करें स्क्वायर की तो इनकी चारों साइड इक्वल होती हैं और ये साइड इसके पैरेलल है और ये वाली साइड इसके पैरेलल है, ठीक है। इसके अलावा जो इनके डायगोनल्स हैं वो इक्वल होते हैं, एक दूसरे को इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं और साथ ही साथ 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं, ठीक है। और जो एक स्क्वायर है उसमें रेक्टेंगल की सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, रोम्बस की सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं एंड पैरेललोग्राम की सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं। यानी अगर हम एक स्क्वायर को ड्रॉ करते हैं तो वो एक रेक्टेंगल भी होगा, वो एक रोम्बस भी होगा और वो एक पैरेललोग्राम भी होगा, ठीक है।
अब हमें कुछ क्वेश्चंस करने हैं। क्वेश्चन नंबर वन है which of the following quadrilateral is not a parallelogram. इनमें से कौन सा एक पैरेललोग्राम नहीं है? तो हमने ऊपर पढ़ा कि स्क्वायर भी है, रोम्बस भी है और रेक्टेंगल भी है। तो करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन है इसका option B trapezium. Second question है which of the following quadrilaterals has perpendicular diagonals. इनमें से किसके परपेंडिकुलर डायगोनल्स होते हैं? रेक्टेंगल के नहीं होते, पैरेललोग्राम के नहीं होते, ट्रपीजियम के नहीं होते, रोम्बस में होते हैं। अभी हमने ऊपर पढ़ा कि रोम्बस के जो डायगोनल्स होते हैं वो एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पे कट करते हैं। एंड थर्ड क्वेश्चन है which of the following quadrilaterals have equal diagonals. इनमें से इक्वल डायगोनल किन किन के होते हैं? काइट के नहीं होते, रोम्बस के नहीं होते, स्क्वायर के होते हैं एंड पैरेललोग्राम के नहीं होते। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी Maths की वर्कशीट एंड आई होप आपको ये वर्कशीट बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी। इन केस आपका कोई डाउट है, कोई फीडबैक देना है इस वीडियो के रिगार्डिंग, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.